Lok Sabha चुनाव की तैयारियों में जुटी बीजेपी अब akhilesh yadav के pda फॉर्मूले को तोड़ने की तैयारी में जुटी है। ऐसे में बीजेपी फिर से सभी जातियों को लेकर अलग अलग आयोजन करने जा रही है।
बीजेपी के obc मोर्चा ने तय किया है कि वो इस साल कुंभ नगरी prayagraj में पिछड़े वर्ग की जातियों का महाकुंभ करेगी, जिसकी शुरुआत केंद्रीय मंत्री amit shah करने वाले हैं।
दरअसल बीजेपी का फोकस पिछड़ा वर्ग के 52% मतदाताओं पर है। obc की 79 जातियों पर भी भारतीय जनता पार्टी की पैनी नजर है।
इसे साधने के लिए 50-50 कार्यकर्ताओं की टीम बनाई जाएगी, जिसके बाद बीजेपी के कार्यकर्ता हर घर दस्तक देंगे,
और इसके लिए 2 लाख से अधिक obc कार्यकर्ता तैयार भी किए जा रहे हैं और इसकी शुरुआत फिलहाल prayagraj से होने वाली है,
जहां जातियों का महाकुंभ लगने वाला है।
समाजवादी पार्टी की जातिवादी सियासत का तोड़ निकालने के लिए बीजेपी अब जोर शोर से तैयारियों में जुटी है और कार्यक्रम का नाम दिया है obc mahakumbh, जिसे यूपी के उन महानगरों में आयोजित किया जाएगा जहां सभी सीटों पर बीजेपी के मेयर हैं। यानी कि 17 नगर निगमों में बीजेपी obc mahakumbh करने जा रही है, जिसकी शुरुआत prayagraj से होने वाली है और शुभारंभ गृह मंत्री amit shah करने वाले हैं।
भारतीय जनता पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश में obc mahakumbh करने जा रही है। इसमें देश के और उत्तर प्रदेश के सभी obc बड़े नेता भारतीय जनता पार्टी के इन महाकुंभों में शामिल होंगे और इसकी शुरुआत prayagraj से हो रही है। 17 सितंबर को prayagraj में भारतीय जनता पार्टी obc mahakumbh आयोजित करेगी। इसमें केंद्रीय गृह मंत्री amit shah भी मौजूद रहेंगे।
दरअसल बीजेपी akhilesh yadav के pda फॉर्मूले को चकनाचूर करने के लिए उस चक्रव्यूह की रचना कर रही है जिससे उन मतदाताओं पर पकड़ बनाई जा सके जो यूपी की करीब करीब सीटों पर निर्णायक भूमिका में है। ऐसे में बीजेपी फिर से सभी जातियों को लेकर अलग अलग आयोजन करना चाहती है। इसी कड़ी में बीजेपी obc मोर्चा ने तय किया है कि वो इस साल कुंभ नगरी prayagraj में पिछड़े वर्ग की जातियों का महाकुंभ करेगी। इस आयोजन में प्रदेश भर से पिछड़े वर्ग के तकरीबन 2 लाख से अधिक लोगों के जुटने का अनुमान है।
इसमें जिस तरह से मुहिम चल रहा है obc वर्गों को सशक्तिकरण करने का, तो ये साफ जाहिर हो रहा है कि विपक्ष के तमाम वो नेता जो obc वर्गों का प्रतिनिधित्व करते हैं और जब सत्ता में रहते हैं तो obc वर्गों का हक लूटने का काम करते हैं, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे अन्य बिहार में देखा हो जेडीयू हो, आरजेडी हो, इन सभी लोगों ने सिर्फ और सिर्फ obc वर्गों के नाम पर राजनीति किया है, उनको सामाजिक न्याय वास्तविक नहीं दे पाया।
हम पिछड़ा सम्मेलन कर रहे हैं, निश्चित रूप से एक बड़े तबके को साथ लेकर के हम चलते रहे हैं, आगे भी चलने का हमारा प्रयास है। इस तरीके के सम्मेलनों के जरिए भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने किस तरीके से काम किया है, मोदी जी की सरकार ने 10 साल में किस तरीके से देश की तस्वीर बदली है, योगी जी ने पिछले 6-6.5 सालों में किस तरीके से हालात उत्तर प्रदेश के बदले हैं।
बीजेपी obc मोर्चा के अध्यक्ष नरेंद्र कश्यप ने बैठक में कहा कि पिछड़े वर्ग में 52% से अधिक मतदाता हैं। बीजेपी का obc मोर्चा हर विधानसभा क्षेत्र में पिछड़ा वर्ग के 50-50 कार्यकर्ताओं की टोली तैयार करेगा। टोली बनाने में obc की प्रमुख 79 जातियों पर फोकस किया जाएगा। ये टीमें घर घर पहुंचकर चुनाव के लिए माहौल तैयार करेंगी। इन टोलियों के जरिए पिछड़ा वर्ग के सक्रिय कार्यकर्ता और नेता तैयार किए जाएंगे। मोर्चे का लक्ष्य है कि 2 लाख से ज्यादा obc कार्यकर्ता तैयार किए जाएं। यानी कि जातियों के इस महाकुंभ के जरिए बीजेपी उन लोगों तक अपनी पहुंच बनाने में जुटी है जिसे साधने में 80 में से 80 के लक्ष्य को आसानी से साधा जा सके। साथ ही कोशिश उन सीटों पर भी पकड़ बनाने की है जो obc बाहुल्य सीटें हैं। इनमें अलीगढ़, सीतापुर, हरदोई और एटा, मैनपुरी और इटावा, लखीमपुर औरैया, साथ ही फर्रुखाबाद और आजमगढ़ शामिल हैं। यहाँ भी बीजेपी obc महासम्मेलन करने की तैयारी कर रही है, जिससे अखिलेश के pda फॉर्मूले को पूरी तरह से हाईजैक किया जा सके और इसकी शुरुआत prayagraj से होने वाली है, जिसमें गृह मंत्री amit shah भी शामिल हो सकते हैं। Bureau report, news18.
2014 से लगातार हार का सामना करने वाली समाजवादी पार्टी ने घोसी उपचुनाव जीता, जीत का स्वाद यहां पर चखा उन्होंने,
जिसके बाद अखिलेश के साथ ही शिवपाल यादव भी खुद ही अपनी पीठ थपथपाए जा रहे हैं। लेकिन इस बार keshav maurya ने दोनों नेताओं को नसीहत दे दी है।
और कहा कि घोसी तो सिर्फ अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है। दरअसल घोसी पर तकरार के बीच बीजेपी और सपा में वार पलटवार जारी हुए।
akhilesh yadav ने कहा कि जनता ने I.N.D.I.A गठबंधन को जिताया है, तो केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि 2014 से 2022 तक का परिणाम लगता है कि akhilesh yadav भूल गए हैं।
सपा अध्यक्ष ने कहा घोसी की जीत कल का परिणाम है, तो पलटवार करते हुए डिप्टी सीएम ने कहा जीत से सपा गुब्बारे की तरह फूल गई है।
और जब समाजवादी पार्टी ने कहा कि हार keshav maurya और राजभर की हार है, तो पलटवार में केशव प्रसाद मौर्य की तरफ से कहा गया कि गुब्बारे की हवा 24 के चुनाव में निकलने वाली है।
यानी बीजेपी और समाजवादी पार्टी को पिछले चुनावी नतीजे गिना रही है, लेकिन अखिलेश अब भी घोसी जीत पर लगातार बार बार अपनी पीठ थपथपा रहे हैं।
और चलिए आपको इसी पर एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
घोसी की जीत से गदगद समाजवादी पार्टी की रणनीति अब 24 के लिए तैयार हो रही है और दावा उत्तर प्रदेश में जीत का हो रहा है। लेकिन इन सब के बीच बीजेपी के तमाम नेता अखिलेश को नसीहत भी दे रहे हैं। इस बार keshav maurya ने तंज कसते हुए कहा कि akhilesh yadav को घोसी जीत पर गुब्बारे की तरह नहीं फूलना चाहिए, क्योंकि ये तो सिर्फ अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है।
Samajwadi party गुब्बारे की तरह फूल गई है और गुब्बारे की हवा उसी प्रकार से निकलेगी जैसे फूलपुर लोकसभा, गोरखपुर लोकसभा, जो हमारे मुख्यमंत्री योगी जी की लोकसभा थी, मेरी स्वयं की लोकसभा थी, हम लोग उस समय चुनाव हार गए थे, लेकिन जिस धमाकेदार ढंग से वापसी 2019 के लोकसभा चुनाव में किया गया है, उनको याद रखना चाहिए।
दरअसल हार पर हार के बाद घोसी में जीत का स्वाद चखने पर अखिलेश के साथ ही शिवपाल यादव भी फुल फॉर्म में हैं और निशाने पर राजभर के साथ ही keshav maurya को भी ले रहे हैं, जिस पर keshav maurya ने पलटवार किया और इशारों ही इशारों में भोपू तक बता दिया है।
ये भारतीय जनता पार्टी के लिए अपशगुन है। जहां जहां ये गए वहां पर समाजवादी पार्टी की बड़ी जीत हुई है।
चाहे श्री akhilesh yadav जी हों, चाहे उनके भोपू हों, वो किसी को अगर याद नहीं रहता है तो उन्हें याद रखना चाहिए। 2014 में समाजवादी पार्टी की सरकार थी उत्तर प्रदेश में, 73 सांसद भाजपा के जीते थे। 2017 में उत्तर प्रदेश में सपा की सरकार थी, 325 विधायक जिता करके सपा को ध्वस्त करने का काम किया गया था और वह जनता ने किया है।
तो दूसरी तरफ घोसी में हार पर अब ओम प्रकाश राजभर समीक्षा बैठक कर रहे हैं और उन पहलुओं पर गौर फरमा रहे हैं जिससे राजभर वोट बैंक में तोड़फोड़ का पता लगाया जा सके। इतना ही नहीं, ओम प्रकाश राजभर समाजवादी पार्टी पर भी हमलावर हैं।
शिवपाल यादव जी ने ही कहा था कि 2014, 2017, 2019, 2022 में जो हश्र हुआ है समाजवादी पार्टी का, इसके बाद फिर अब कभी भी वो सत्ता की तरफ नहीं आ सकते हैं, ऐसा ट्वीट शिवपाल जी ने किया है।
राजभर निषाद और चौहान समीकरण क्यों ध्वस्त हो गया?
वो उनके दिमाग में होगा, लेकिन हम लोगों के दिमाग में सही है।
दरअसल जिस जीत पर समाजवादी पार्टी जश्न मना रही है और बीजेपी के साथ सहयोगियों को निशाने पर ले रही है, उस पार्टी के मुखिया का ट्रैक रिकॉर्ड कुछ ठीक नहीं है। बात 2014 लोकसभा चुनाव की करें तो सपा को सिर्फ 5 सीटें मिली थी। 2017 विधानसभा चुनाव में 47 सीटों पर पार्टी सिमट गई। 2019 लोकसभा चुनाव में भी अखिलेश को सिर्फ 5 सीटें ही मिली। 2022 विधानसभा चुनाव में भी समीकरण फेल साबित हुआ। रामपुर आजमगढ़ उपचुनाव में SP की हार हुई। मुस्लिम बाहुल्य सीट स्वार में भी हार का सामना करना पड़ा। यानी हार के बाद हार और घोसी में जीत से उत्सुक समाजवादी पार्टी के सामने अभी फाइनल इम्तिहान बाकी है, क्योंकि बीजेपी 80 में 80 सीटें जीतने का दावा कर रही है। ऐसे में सिर्फ बयानबाजी से नहीं बल्कि बेहतर रणनीति से मैदान में उतरने की बारी है। Bureau report, news 18।
सनातन पर इंडिया गठबंधन के साथी बार बार चोट कर रहे हैं। पहले उदयनिधि स्टालिन ने हमला किया और फिर ए राजा ने विवादास्पद बयान दिया और अब डीएमके नेता पोनमुडी ने इंडिया गठबंधन को भी सनातन विरोधी बता दिया, जिस पर अब संग्राम छिड़ा हुआ है।
दरअसल उदयनिधि स्टालिन ने कहा था सनातन डेंगू मलेरिया की तरह है, जिस पर बीजेपी ने पलटवार करते हुए कहा कि सनातन ही सच है। उदयनिधि से एक कदम आगे बढ़कर ए राजा ने कहा था सनातन तो HIV रोग जैसा है।
और इस पर बीजेपी ने कहा कि सनातन सबसे पवित्र धर्म है और अब जबकि के पोनमुडी ने कहा कि सनातन को हराने के लिए इंडिया गठबंधन बना है, तो बीजेपी ने कहा कि सनातन धर्म अमर है, कभी भी हार नहीं सकता।
हालांकि इन बयानों के बीच अब तक गांधी परिवार की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है और इसी को लेकर बीजेपी इसे सोची समझी साजिश बता रही है।
वह उदयनिधि स्टालिन सनातन धर्म को समाप्त करने का उद्घोष करता है और कहता है कि हम सनातन धर्म को समाप्त कर देंगे।
हमारी संस्कृति, हमारे इतिहास और सनातन धर्म का अपमान किया है।
सनातन धर्म का के ऊपर भी चोट पहुंचाई जा रही है। इन्हीं के गठबंधन के लोगों ने, डीएमके ने चोट पहुंचाई है।
सनातन पर सियासी महाभारत, डीएमके के मंत्रियों के बयान पर मचा बवाल, देश भर में सनातन के अपमान पर घमासान। सनातन धर्म पर डीएमके नेताओं का हमला जारी है। उदयनिधि स्टालिन और ए राजा के बाद अब डीएमके सरकार में मंत्री के पोनमुडी ने विवादास्पद बयान दिया है। जूनियर स्टालिन के बाद मंत्री पोनमुडी ने बयान देते हुए कहा कि I.N.D.I.A गठबंधन को सनातन धर्म के सिद्धांतों के खिलाफ लड़ने के लिए बनाया गया है। इतना ही नहीं, उन्होंने बड़ा दावा करते हुए कहा कि गठबंधन में सहयोगी दलों में मतभेद हो सकते हैं, लेकिन सनातन धर्म के खिलाफ लड़ाई में सभी दल एकजुट हैं।
கூட்டணிதான் இந்தியா. எங்களுக்குள் கருத்து வேறுபாடுகள் இருக்கலாம், ஆனால் இந்த சனாதனத்தை எதிர்க்க வேண்டும் என்பதிலே யாருக்கும் எந்த வேறுபட்ட கருத்தும் இல்லை. இதில் இருப்பவர்கள் எல்லாம் சமத்துவத்தை உருவாக்க வேண்டும், மத இன சிறுபான்மை சமுதாயத்தை காப்பாற்ற வேண்டும், ஆண் பெண் சமத்துவத்தை காப்பாற்ற வேண்டும், இந்த சமூக சிந்தனையோடு இந்த இயக்கத்தை உருவாக்க வேண்டும் என்பதுதான் இன்று 26 கட்சிகள் உருவாகி இருக்கிற இந்த இந்தியா கூட்டணியினுடைய நோக்கம். அவை வந்திருக்கிற நீங்கள் எல்லாம்.
इससे पहले उदयनिधि स्टालिन, फिर प्रियांक खड़गे और ए राजा, उसके बाद डीएमके के मंत्री के पोनमुडी, जो इन दिनों सनातन पर दिए गए विवादास्पद बयान की वजह से विवाद में हैं। दक्षिण भारत की सियासत के इन तीन चेहरों पर सनातन विरोधी होने की छाप लग गई है, जिसकी शुरुआत कहीं न कहीं तमिलनाडु सरकार में मंत्री उदयनिधि स्टालिन ने की।
மாநாட்டுடைய தலைப்பே மிகவும் சிறப்பாக அமைந்திருக்கின்றது. சனாதன எதிர்ப்பு மாநாடு என்று போடாமல் சனாதன ஒழிப்பு மாநாடு என்று நீங்கள் இதை போட்டிருக்கிறீர்கள், இதை அழைத்திருக்கிறீர்கள், இந்த நிகழ்ச்சிக்கு பெயரிட்டீர்கள். அதற்கு என்னுடைய வாழ்த்துக்கள். சிலவற்றை நாம் ஒழிக்கத்தான் வேண்டும், எதிர்க்க முடியாது. கொசு, டெங்கு காய்ச்சல், மலேரியா, கொரோனா இதையெல்லாம் நம்ம எதிர்க்கக்கூடாது, ஒழித்து கட்ட வேண்டும். அப்படிதான் இந்த சனாதனம். சனாதனம் என்பதை எதிர்ப்பதை விட ஒழிப்பதே நாம் செய்ய வேண்டிய முதல் காரியமாகும். எனவே இந்த மாநாட்டிற்கு மிக பொருத்தமான தலைப்பு வைத்திருக்கிறீர்கள், அதற்கு என்னுடைய பாராட்டுகள்.
जूनियर स्टालिन के बयान से एक तरफ जहां विपक्षी गठबंधन के कुछ दलों ने किनारा कर लिया, तो वहीं उनके बयान के समर्थन में उनकी पार्टी के नेता खड़े होते दिखाई दिए।
உண்மையாகத்தான் சொன்னார், மலேரியா போல டெங்கு போல ஒழிக்க வேண்டும் என்று. மலேரியாவுக்கும் டெங்குக்கும் சோசியல் ஸ்டிக்மா இல்ல, அது ஒரு அருவருப்பா சமூகம் பார்க்காது. அருவருவாக பார்க்கிற ஒரு சனாதனத்தை சொல்லணும்னா முறைப்படி ஒரு காலத்துல தொழுநோய் இருந்தது.
करीब 8 दिन पहले ये विवाद उदयनिधि स्टालिन के बयान से शुरू हुआ था, जिसने सियासी रंग पकड़ा, लेकिन बीच में ठंडा पड़ने के बाद एक बार फिर सियासत का हथियार बन गया। और अब जब डीएमके के एक और मंत्री ने विवादास्पद बयान दिया है और उससे गठबंधन को भी जोड़ दिया है, तो बीजेपी के खेमे से भी हमले होने शुरू हो गए हैं। राजस्थान में बीजेपी की परिवर्तन यात्रा के दौरान गजेंद्र सिंह शेखावत ने भी करारा हमला बोला।
जो सनातन के विरोध में बात करेगा उस हर बोलने वाली शब्द बोलने वाली जबान को हम खींच करके बाहर निकाल देंगे। जो सनातन की तरफ आंख उठा करके देखेगा उस उठने वाली हर एक आंख को हम उंगली डाल करके आंख को बाहर निकाल देंगे। हम चुनौती देते हैं कि सनातन के विरुद्ध बात करने वाला कोई भी व्यक्ति इस देश में जो है अपनी राजनीतिक ताकत और हैसियत बना करके नहीं रख पाएगा।
I.N.D.I.A गठबंधन सनातन के विवाद में घिर गया है और इसकी सबसे बड़ी वजह है कि इस मामले पर बाकी दलों ने अभी तक अपनी स्थिति स्पष्ट नहीं की है। यही वजह है कि बीजेपी को विपक्षी दलों के साथ साथ खास तौर पर राहुल गांधी और सोनिया गांधी को घेरने का मौका मिल गया है।
और अब आपको दिखाते हैं कि कैसे बीजेपी के तमाम नेता सनातन के अपमान पर आग बबूला हो रहे हैं।
कैसे कैसे रिएक्शन सामने आए बीजेपी नेताओं की तरफ से, वो आपको दिखाते हैं।
इंडिया अलायंस का गठन ही सनातन धर्म के विरोध के लिए बना है और उसे खत्म करना है। मेरे पास उनका इंग्लिश टेक्स्ट भी है जो उन्होंने उसी सनातन धर्म विरोधी कार्यक्रम में कहा था, जिसमें स्टालिन जी मुख्यमंत्री के पुत्र ने सनातन की तुलना डेंगू मलेरिया से की थी और बाद में तो डी राजा ने कहा कि ये एड्स से भी अधिक संक्रामक है, it is worse than AIDS and TB.
नित्य नूतन चिर पुरातन वही सनातन। अब इस सनातन का मतलब जो नहीं समझने वाले लोग हैं वो कभी नहीं समझ पाएंगे। और सनातन सभ्यता के बारे में विश्व के लोग यहां आते थे, नालंदा में पढ़ने आते थे, भारत को विश्वगुरु बनने का सपना देख रहे हैं लोग, और उसकी एक बानगी अभी आपने G20 में देखी।
देश के अंदर सनातन, राष्ट्रवाद, भारत, भारतीयता, इन पर हमले हो रहे हैं और जानबूझकर एक गोपनीय एजेंडा बनाकर विपक्षी पार्टियां हमला कर रही हैं। पर मैं हैरान हूं, इस षड्यंत्र की मुख्य कड़ी कांग्रेस के नेता श्रीमती सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी रहस्य में, चुप्पी में क्यों हैं?
और नए भारत का प्रतीक नए संसद भवन में इस बार विशेष सत्र का आयोजन होगा। इस दौरान कई नई चीजें देखने को मिलने वाली हैं। फैसला लिया गया है कि नए भवन में प्रवेश के साथ ही यहां काम करने वाले कर्मचारियों की ड्रेस भी बदल जाएगी,
नई ड्रेस पूरी तरह से भारतीय पारंपरिक होगी। नई ड्रेस की जब बात हो रही है तो इस पर विवाद भी शुरू हो चुका है,
क्योंकि कर्मचारियों के परिधान पर कमल निशान छपा हुआ है, जो कि सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह है।
आपको रिपोर्ट दिखाते हैं कि कैसे केंद्र सरकार की ये पहल अब विपक्ष को चुभने वाली है।
विपक्षी दल मोदी विरोध की रणनीति की माथापच्ची में थे, तभी मोदी ने संसद के विशेष सत्र की ऐसी स्क्रिप्ट लिखी कि सियासत में शोर जोर पकड़ने लगा। मानसून सत्र 11 अगस्त को खत्म हुआ और संसद का विशेष सत्र 18 सितंबर से शुरू होने वाला है। उलझन बढ़ गई, आखिर pm modi का प्लान क्या है, और फिर कयासबाजी का दौर शुरू हो गया। लेकिन मोदी ने विपक्ष को एक और झटका दिया और संसद के दोनों सदनों में नया ड्रेस कोड लागू करने की बात सामने आ गई।
मेरा देश बदल रहा है। जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई संसद भवन लोकतंत्र को समर्पित की, अब ठीक वैसे ही संसद भवन में काम करने वाले कर्मचारी भी नई पोशाक पहनेंगे। जो मार्शल अब तक सफारी सूट में नजर आया करते थे, वो अब क्रीम कलर के कुर्ता पजामा और मणिपुरी टोपी पहनेंगे।
कर्मचारियों के परिधान पर कमल का फूल को लेकर विवाद खड़ा हो रहा है, क्योंकि यह सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह है।
हालांकि विकल्प के तौर पर इसे भारतीय परंपरा का प्रतीक भी बताया जा रहा है। इसी आधार पर इसे G20 के लोगों में भी शामिल किया गया था। हालांकि संसद की सुरक्षा में तैनात होने वाले गार्ड अपनी सामान्य वर्दी पहनना जारी रखेंगे। विपक्षी पार्टियां इन्हीं सवालों में उलझी रही, लेकिन मोदी सरकार ने अब तक इस सत्र के एजेंडे के बारे में जानकारी नहीं दी और जब पत्ते नहीं खुले तो जुबानी संग्राम छिड़ गया। अब नए ड्रेस कोड के साथ ही विपक्ष उन सवालों के जवाब मांग रहा है। आखिर विशेष सत्र का एजेंडा क्या है? आखिर विशेष सत्र बुलाया क्यों गया है?
भारतीय जनता पार्टी, उसकी सरकार प्रधानमंत्री मोदी जी को मोगैम्बो के रूप में देखना चाहती है और उसी पोशाक में देखना चाहती है। प्रधानमंत्री जी भी उसी स्वरूप में चल रहे हैं, लेकिन ये देश मोगैम्बो खुश हुआ के मूड में नहीं चल सकता। इस देश में लोकतंत्र है और उस लोकतंत्र का ये पैमाना है कि सरकार बताए कि विशेष सत्र का एजेंडा क्या है। जो सरकार अपने सांसदों को नहीं बताती, जो मंत्रियों को नहीं बताती, जो विपक्ष के नेताओं को नहीं बताती, देश के 140 करोड़ लोगों को नहीं बताती।
आपने भी एजेंडा बताया है, उस परंपरा को, उस मर्यादा को, उस गरिमा को क्यों भंग कर रहे हैं? लोगों को बताइए। ये कोई बर्थडे पार्टी थोड़ी है कि आओ आओ मैं सरप्राइज दूंगा, सरप्राइज बर्थडे पार्टी है, यहाँ आके पता चलेगा क्या हो रहा है। अरे ये देश का सदन है, ये संसद है, किसी कानून से चलता है, संविधान से चलता है, ये क्या देश का इन्होंने बकवास बना दिया है।
यानी विशेष सत्र के एजेंडे पर अब विपक्ष के डाउट क्लियर नहीं हुए तो विपक्ष ने अपना ही एजेंडा सरकार को बता दिया और आरोप लगाए कि बिना किसी से बातचीत किए, बिना कुछ बताए सरकार ने विशेष सत्र बुलाया है, तो विपक्ष शामिल जरूर होगा, लेकिन एजेंडा अलग होगा। यानी अब मोदी के विशेष एजेंडे पर विपक्ष पूरी तरह से कंफ्यूज है और कंफ्यूज नए ड्रेस कोड को लेकर भी है। Bureau report, news18।
Hapur में वकीलों पर लाठीचार्ज का विरोध अभी थम नहीं रहा है। मामला भले ही एसआईटी के पास चला गया हो, लेकिन जांच की आंच के बीच भी शहर शहर वकीलों का प्रदर्शन जारी।
कई बार बार काउंसिल ने आंदोलन वापस लेने का ऐलान भी किया, लेकिन वकील काम पर नहीं लौटे, जिसकी वजह से आम जनता काफी परेशान है।
दरअसल पिछले 11 दिनों से वकील हड़ताल पर हैं। आज वकीलों को काम पर लौटना था, लेकिन वो लौटे नहीं।
और इसी के साथ 2 दिन और हड़ताल की तारीख बढ़ा दी गई। अब जब मामले की जांच की जा रही है, एसआईटी को जिम्मेदारी दे दी गई है, 15 सितंबर को एसआईटी अपनी रिपोर्ट भी सौंपने वाली है, तब भी इस विवाद का अंत आखिर अभी संभव क्यों नहीं हो पाया?
फिलहाल वकीलों की हड़ताल पर जाने से आम जनता को काफी परेशानी हो रही है।
और यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
जल्द लौटेंगे कुछ और खबरों के साथ।
पेट सफा।